सत्यवादी राजा हरीशचंद्र की धार्मिक कथा। राजा हरिश्चंद्र को सत्यवती राजा कहा जाता है। वह बहुत ही दानी पुरुष था। पौराणिक ग्रंथों में भी उसकी कथा आती है। उनमें लिखा है कि वह त्रिशंकु का पुत्र था। जो भी वचन करता था उसका पालन किया करता था। सत्य, दान, कर्म तथा स्नान का पाबंद था। उसकी भूल को देवता भी ढूंढ नहीं सकते थे। एक दिन उनके पास नारद मुनि आ गए। राजा ने उनकी बहुत सेवा की। देवऋषि नारद राजा की सारी नगरी में घूमे। नारद ने देखा कि राजधानी में सभी स्त्री पुरुष राजा का यश तथा गुणगान करते हैं। कहीं भी राजा की निंदा सुनने में न आई। राजा हरिश्चंद्र के राजभवन से निकलकर प्रभु के गुण गाते हुए नारद इंद्रलोक में जा पहुँचे। तीनों लोकों में नारद मुनि का आदर होता था। वह त्रिकालदर्शी थे, पर यदि मन में आए तो कोई न कोई खेल रचने में भी गुरु थे। किसी से कोई ऐसी बात कहनी है कि जिससे उसको भ्रम हो जाए तथा जब वह दूसरे से निपट न लें उतनी देर आराम से न बैठें, ऐसा ही उनका आचरण था। इंद्र, हे मुनिवर, जरा यह तो बताओ कि मृत्यु लोक में कैसा हाल है, जीवों का स्त्री पुरुष कैसे रहते हैं? नारद मुनि, मृत्यु लोक पर धर्म कर्म का प्रभाव पड़ रहा है। पुण्य दान होम यज्ञ होते हैं। स्त्री पुरुष खुशी से रहते हैं। कोई किसी को तंग नहीं करता। अन्न जल दूध घी बेअंत है। वासना का भी बहुत प्रभाव है। गायों की पालना होती है। घास बहुत होता है। वनस्पति झूमती हैं। ब्राह्मण सुख का जीवन व्यतीत कर रहे हैं। इंद्र, हे मुनिदेव, ऐसा भला कैसे हो सकता है? ऐसा तो हो ही नहीं सकता। ऐसा तभी हो सकता है यदि कोई राजा भला हो, राजा के कर्मचारी भले हों, पर मृत्यु लोक के राजा भले नहीं हो सकते। कोई न कोई कमी जरूर होती है। नारद मुनि, ठीक है, मृत्यु लोक पर राजा हरिश्चंद्र हैं। वह चक्रवर्ती राजा बन गया है। वह दान पुण्य करता है, ब्राह्मणों को गाय देता है तथा अगर कोई जरूरतमंद आए तो उसकी जरूरत पूरी करता है। सत्यवादी राजा है। वह कभी झूठ नहीं बोलता। होम यज्ञ होते रहते हैं। राजा नेक और धर्मी होने के कारण प्रजा भी ऐसी ही है। हे इंद्र, एक बार उसकी नगरी में जाने पर स्वर्ग का भ्रम होता है। वापस आने को जी नहीं चाहता। सर्वकला संपूर्ण है। रिद्धियां सिद्धियां उसके चरणों में हैं। इस तरह नारद मुनि ने राजा हरिश्चंद्र की स्तुति की तो इंद्र पहले तो हैरान हुआ तथा फिर उसके अंदर ईर्ष्या उत्पन्न हुई। उसे सदा यही चिंता रहती थी कि कोई दूसरा उससे ज्यादा बली न हो। इंद्र से बली वही हो सकता था जो बहुत ज्यादा तपस्या तथा धर्म कर्म करता था।
ऐसा करने वाला कोई एक ही होता था। इंद्र के पास दैवी शक्तियाँ थीं। वह मृत्यु लोक के भक्तों तथा धर्मी पुरुषों की भक्ति में विघ्न डालने का प्रयत्न करता। उसने अपने मन में यह फैसला कर लिया कि वह राजा की जरूर परीक्षा लेगा, क्योंकि ऐसा हो ही नहीं सकता कि कोई इतना सत्यवादी बन जाए। नारद मुनि इंद्रलोक से चले गए। इंद्र चिंता में डूब गया। अभी वह सोच ही रहा था कि उसके महल में विश्वामित्र आ गया। विश्वामित्र ने कई हजार साल तपस्या की थी, तब वह मृत्युलोक से स्वर्गलोक में पहुँचा था। वह बहुत प्रभावशाली था। उसने जब इंद्र की तरफ देखा तो चेहरे से ही उसके मन की दशा को समझ गया। उसने पूछा, देवताओं के महादेव महाराज, इंद्र के चेहरे पर काला प्रकाश क्यों, चिंता के चिन्ह प्रकट हो रहे हैं? ऐसी क्या बात है जो आपके दुख का कारण है? कौन है जो महाराज के तख्त को हिला रहा है? विश्वामित्र की यह बात सुनकर इंद्र ने कहा, हे मुनिजन, अभी अभी नारद मुनि जी यहाँ आए थे। वह मृत्युलोक से भ्रमण करके आए हैं। उन्होंने बताया है कि पृथ्वी पर राजा हरिश्चंद्र ऐसा है जिसे लोग सत्यवादी कहते हैं। वह पुण्य, दान और धर्म कर्म करके बहुत आगे चला गया। यह सुनकर विश्वामित्र मुस्कुराया और उसने कहा कि इस छोटी सी बात से क्यों घबरा रहे हो? जैसा चाहोगे हो जाएगा। आपके पास तो लाखों उपाय हैं। महाराज, आपकी शक्ति तक किसकी मजाल है कि पहुँच जाए। आप आज्ञा कीजिए, जैसे कहो हो सकता है। आप चिंता छोड़ें। इंद्र की चिंता दूर करने के लिए विश्वामित्र ने राजा हरिश्चंद्र की परीक्षा लेने का फैसला कर लिया तथा इंद्र से आज्ञा लेकर पृथ्वी लोक में पहुँच गया। साधारण ब्राह्मण के वेश में विश्वामित्र राजा हरिश्चंद्र की नगरी में गया। राजभवन के सिंह पौड़ पर पहुंचकर उसने द्वारपाल को कहा, राजा हरिश्चंद्र से कहो कि एक ब्राह्मण आपको मिलने आया है। द्वारपाल अंदर गया। उसने राजा हरिश्चंद्र को खबर दी तो वह सिंहासन से उठा और ब्राह्मण का आदर करने के लिए बाहर आ गया। बड़े आदर से स्वागत करके उसको ऊँचे स्थान पर बिठाकर उसके चरणों को धोकर चरणामृत लिया और दोनों हाथ जोड़कर प्रार्थना की, हे मुनिजन, आप इस निर्धन के घर आए हो। आज्ञा करें कि सेवक आपकी क्या सेवा करे। किसी वस्तु की आवश्यकता हो तो दास हाजिर है, बस आज्ञा करने की देर है। हे राजन, मैं एक ब्राह्मण हूँ। मेरे मन में एक इच्छा है कि मैं चार महीने राज करूँ। आप सत्यवादी हैं, आपका यश त्रिलोक में हो रहा है। क्या इस ब्राह्मण की यह इच्छा पूरी हो सकती है? ब्राह्मण ने कहा। सत्यवादी राजा हरिश्चंद्र ने जब यह सुना तो उसकी चाव चढ़ गया। उसका रोम रोम झूमने लगा और उसने दोनों हाथ जोड़कर प्रार्थना की, जैसे आपकी इच्छा वैसे ही होगा।
अपना राज मैं चार महीने के लिए दान करता हूँ। यह सुनकर विश्वामित्र का हृदय कांप गया। उसको यह आशा नहीं थी कि कोई राज भी दान कर सकता है। राज दान करने का भाव है कि जीवन के सारे सुखों का त्याग करना था। उसने राजा की तरफ देखा, पर इंद्र की इच्छा पूरी करने के लिए वह साहसी होकर बोला, चलो ठीक है, आपने राज तो सारा दान कर दिया, पर बड़ी जल्दबाजी की। मैं ब्राह्मण हूँ, ब्राह्मण को दक्षिणा देना तो आवश्यक होता है, मर्यादा है। राजा हरिश्चंद्र सत्य है महाराज, दक्षिणा देनी चाहिए। मैं अभी खजाने में से मोहरें लाकर आपको दक्षिणा देता हूँ। विश्वामित्र खजाना तो आप दान कर बैठे हो, उस पर आपका अब कोई अधिकार नहीं है। राज की सब वस्तुएँ अब आपकी नहीं रहीं। यहाँ तक कि आपके वस्त्र, आभूषण, हीरे, लाल आदि सब राज के हैं। इन पर अब आपका कोई अधिकार नहीं। राजा हरिश्चंद्र ठीक है, दास भूल गया था। आपके दर्शनों की खुशी में कुछ याद नहीं रहा। मुझे कुछ समय दीजिए। विश्वामित्र कितना समय? राजा हरिश्चंद्र सिर्फ एक महीना। एक महीने में मैं आपकी दक्षिणा दे दूंगा। विश्वामित्र चलो ठीक है, एक महीने तक मेरी दक्षिणा दे दी जाए, नहीं तो बदनामी होगी कि राजा हरिश्चंद्र सत्यवादी नहीं है। यह भी आज्ञा है कि सुबह होने से पहले मेरे राज्य की सीमा से बाहर चले जाओ। आप महल में नहीं रह सकते। ऐसा करना होगा, यह जरूरी है। राजा हरिश्चंद्र ने शाही वस्त्र उतार दिए। बिल्कुल साधारण वस्त्र पहनकर पुत्र एवं रानी को साथ लेकर राज्य की सीमा से बाहर चला गया। प्रजा रोती कुरलाती रह गई, लेकिन राजा हरिश्चंद्र के माथे पर बिल्कुल भी शिकन तक न पड़ी, न ही चिंता के चिन्ह प्रकट हुए। वह अपने वचन पर अड़िग रहा। साधुओं की तरह तीनों राज्य की सीमा से बाहर बनारस काशी नगरी की ओर चल दिए। मार्ग में भूख ने सताया तो कंदमूल खाकर निर्वाह किया। राजा तो न डोला, लेकिन रानी और पुत्र घबरा गए। उनको मूल बात का पता नहीं था। चलते चलते राजा रानी काशी नगरी में पहुंच गए। मार्ग में उनको बहुत कष्ट झेलने पड़े। पांव में फफोले पड़ गए। वह दुखी होकर पहुंचे, पर दुख अनुभव न किया। राजा हरिश्चंद्र चूने की भट्टी पर मजदूरी करने लग गया। उसने अपने शरीर की चिंता न की। उसने कठिन परिश्रम करके भोजन खाना पसंद किया, क्योंकि अपने हाथ से परिश्रम करना धर्म है और मांग कर खाना पाप है। ऐसा वही मनुष्य करता है जो मेहनत पर भरोसा रखता है। राजा परिश्रम करके जो भी लाता उसे खाने का सहारा हो जाता, लेकिन ब्राह्मण की दक्षिणा के लिए पैसे इकट्ठे न कर पाता।
इस प्रकार पच्चीस दिन बीत गए। राजा के लिए अति कष्ट के दिन आ गए, क्योंकि विश्वामित्र और देवराज इंद्र राजा हरिश्चंद्र को नीचा दिखाना चाहते थे। उन्होंने राजा के सत्यवादी अटल भरोसे को गिराना था। ब्राह्मण के रूप में विश्वामित्र आ गए और क्रोधित होकर राजा हरिश्चंद्र से बोले, हे हरिश्चंद्र, आप तो सत्यवादी हैं। आपका यह धर्म नहीं है कि आप धर्म की मर्यादा पूरी न करो। मेरी दक्षिणा दीजिए। राजा हरिश्चंद्र ने विश्वामित्र से क्षमा मांगी। क्षमा मांगने के बाद राजा ने फैसला किया कि वह स्वयं को तथा अपनी रानी को बेच देगा तथा जो मिलेगा वह ब्राह्मण को दे दूँगा, पर यह बात कतई नहीं सुनूँगा कि राजा हरिश्चंद्र झूठे हैं, वह सत्यवादी था। यह सोचकर उसने काशी की गलियों में आवाज़ दी, कोई खरीद ले, कोई खरीद ले, हम बिकाऊ हैं। इस तरह की आवाज़ देते रहे। सुनने वाले लोग हैरान थे और मंदबुद्धि वाले उनकी हँसी उड़ा रहे थे। बाजार में कई लोगों ने उनकी सहायता करनी चाहिए, पर राजा ने दान या सहायता लेने स्वीकार न किया। अंत में एक ब्राह्मण ने अपनी ब्राह्मणी के लिए दासी के तौर में रानी को खरीद लिया और राजा को पैसे दे दिए। रानी ने ब्राह्मणी के आगे दो शर्तें रखीं, एक तो पराये मर्द से न बोलना, दूसरे किसी मर्द की जूठन न खाना। ब्राह्मणी ने स्वीकार कर लिया तथा रानी अपने पुत्र को लेकर ब्राह्मण के घर चली गई। रानी के बिक जाने के बाद राजा को शहर की शमशान घाट के रक्षक चंडाल ने खरीद लिया। राजा को यह कार्य सौंपा गया कि वह शमशान घाट में रुपए लिए बिना कोई मुर्दा न जलने दें और रखवाली करें। राजा दिन रात वहाँ रहने को तैयार हो गया और फिर ब्राह्मण को पूरी दक्षिणा दे दी। विश्वामित्र और इंद्र का यह साहस न हुआ कि वह राजा हरिश्चंद्र को यह कह सकें कि वह झूठा है या अपने वचन से फिर जाता है। विश्वामित्र और इंद्र जब हार गए तो उन्होंने अपनी हार मानने से पहले राजा और रानी की एक और कड़ी परीक्षा लेनी चाहिए। इसके लिए उन्होंने अपनी दैवी शक्ति का प्रयोग करके राजा की परीक्षा ली। राजा और रानी के पुत्र का नाम रोहतास था। वह खेलता रहता और कभी कभी अपनी माता के काम में भी हाथ बटाता। विश्वामित्र और इंद्र ने अपनी दैवी शक्ति से राजा और रानी के पुत्र को सांप से डसवाया। बच्चा उसी क्षण प्राण त्याग गया। अपने पुत्र की मृत्यु को देखकर रानी व्याकुल हो उठी। उसका रोना धरती और आकाश में गूंजने लगा। रानी ने मिन्नतें करके अपने पुत्र के कफन और उसके संस्कार के लिए ब्राह्मण से सहायता मांगी, पर इंद्र और विश्वामित्र ने उसके मन पर ऐसा प्रभाव डाला कि उन्होंने न दो गज कपड़ा दिया और न ही कोई पैसा दिया। रानी ने अपनी धोती का आधा चीर फाड़ कर पुत्र को लपेट लिया और शमशान घाट की ओर ले गई। लेकिन राजा हरिश्चंद्र ने रुपए लिए बिना रानी को शमशान घाट में दाखिल न होने दिया और न ही अपने पुत्र का संस्कार किया। उसने अपने मालिक के साथ धोखा न किया। रानी रोती रही। वह बैठी बैठी ऐसी बेहोश हुई कि उसको होश न रही। संयोग से एक और घटना घटी। वह यह कि चोरों ने काशी के राजा महल में से चोरी की। उन्होंने यह कामना की थी, अगर माल मिलेगा तो शमशान घाट के किसी मुर्दे को चढ़ावा देंगे। वे चोर जब शमशान घाट पहुँचे तो आगे रानी बैठी थी। उसके पास मुर्दा देखकर वे रानी के गले में सोने का हार डालकर चले गए। चोरी की जांच पड़ताल करते हुए सिपाही जब आगे आए तो शमशान घाट में उन्होंने रानी के गले में सोने का शाही हार पड़ा देखा। उन्होंने रानी को उसी समय पकड़ लिया। रानी ने रो रो कर बहुत कहा कि वह निर्दोष है, पर किसी ने एक न सुनी। उसके पुत्र रोहतास को वहीं पर छोड़कर सिपाही रानी को काशी के राजा के पास ले गए। राजा ने उसे चोरी के अपराध में मृत्युदंड का हुक्म दे दिया। मरने के लिए रानी फिर शमशान घाट पहुँच गई। उसका कत्ल भी राजा हरिश्चंद्र ने करना था, जो चांडाल का सेवक था। विश्वामित्र ने भयानक ही खेल रचा था। पुत्र रोहतास को मार दिया। रानी पर चोरी का दोष लगाकर उसका कत्ल करवाने के लिए कत्लगाह में ले आया। कत्ल करवाने वाला भी राजा हरिश्चंद्र था, जिसने अपने राज्य में एक चींटी को भी नहीं मारा था। ऐसी लीला और भयानकता देखकर विष्णु और पारब्रह्मा जैसे महाकाल देवता भी घबरा गए, पर राजा हरिश्चंद्र अड़िग रहा। वह अपने फर्ज पर खरा उतरा। उसने अपनी रानी को मरने के लिए तैयार होने को कहा ताकि वह उसे मारकर राजा के हुक्म की पालन कर सके। उस समय कत्लगाह और शमशान घाट में वह स्वयं था और साथ में उसकी प्यारी रानी और मृत पुत्र, बाकी सन्नाटा और अकेलापन था। तैयार हो जाओ, यह कहकर राजा हरिश्चंद्र ने तलवार वाला हाथ रानी को मरने के लिए ऊपर उठाया। हाथ को ऊंचा करके जब वार करने लगा तो उस समय अद्भुत ही चमत्कार हुआ। उसी समय किसी अनदेखी शक्ति ने उसके हाथ पकड़ लिए और कहा। धन्य हो तुम राजा हरिश्चंद्र सत्यवादी। इस आवाज के साथ ही उसके हाथ से तलवार नीचे गिर गई। उसने आश्चर्य से देखा कि वह एक शमशान घाट में नहीं बल्कि एक बैग में खड़ा है, जहां विभिन्न प्रकार के फूल खिले हैं। उसके वस्त्र भी चांडालों वाले नहीं। उसने अपनी आंखें मलकर देखा तो सामने भगवान खड़े थे। विश्वामित्र और इंद्र भी निकट खड़े थे, पर वह ब्राह्मण कहीं नजर नहीं आ रहा था। राजा हरिश्चंद्र उसी पल भगवान के चरणों में झुक गया। रानी ने भी आगे होकर सबको प्रणाम किया। उस समय भगवान ने वचन किया, राजा हरिश्चंद्र सत्य ही सत्यवादी है। मांग, जो कुछ भी मांगोगे वही मिलेगा। इसके साथ ही विश्वामित्र।
ने सारी कथा सुना दी तथा राजा रानी के पुत्र रोहतास को हंसते मुस्कुराते हुए दोनों के पास पेश किया। सारी कथा सुनकर राजा हरिश्चंद्र ने भगवान इंद्र तथा विश्वामित्र को प्रणाम किया और कहा, अपनी लीला को तो आप ही जाने महाराज। जब भगवान ने बहुत जोर दिया तो राजा हरिश्चंद्र ने यह वर मांगा, प्रभु मेरी यही इच्छा है कि मैं सारी नगरी सहित स्वर्गपुरी को जाऊं। तथास्तु कहकर सभी देवता लुप्त हो गए। राजा रानी अपने पुत्र सहित अपनी नगरी में आ गए। सारी प्रजा ने खुशी मनाई। कहते हैं राजा कुछ समय राज करता रहा तथा एक समय ऐसा आया जब सारी नगरी सहित राजा स्वर्ग लोक को चल पड़ा। जब वह वैकुंठ धाम को जा रहा था तो जानवर, पक्षी तथा पशु आदि साथ थे। यह देखकर राजा को अभिमान हो गया, गधा हींगा राजा ही है जिसकी नगरी भी स्वर्ग को जा रही है। उसी समय नगरी जाती जाती धरती व स्वर्ग के बीच ब्रह्मांड में रुक गई। उसका नाम हरिश्चंद्रपुरी है। गुरुवाणी में आता है। इस कथा में यह शिक्षा मिलती है कि किसी क्षण भी सत्य को हाथ से नहीं छोड़ना चाहिए तथा न ही अभिमान करना चाहिए। जो सत्यवादी बने रहते हैं उनकी नैया पार होती है। दोस्तों, यह वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करना। धन्यवाद।